हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल Net-Edu पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं, चलिए सबसे पहले टॉपिक मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले पढ़ेंगे हम लोग चक्रवात क्या है, ठीक है, चक्रवात के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, चक्रवात क्या है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे विश्व के प्रमुख चक्रवात के बारे में, ठीक है, विश्व के प्रमुख चक्रवात के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे चक्रवात के कारण, किस कारण से चक्रवात आता है। ये तीन टॉपिक पर आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं हम लोग कि चक्रवात क्या है। देखिए चक्रवात होता क्या है। जब निम्न वायुमंडलीय दाब के चारों ओर वायु की तेज आंधी को चक्रवात कहा जाता है। क्या कहा जाता है? निम्न वायुमंडलीय दाब के चारों ओर वायु की तेज आंधी को चक्रवात कहा जाता है। चक्रवात को इंग्लिश में साइक्लोन कहते हैं, ठीक है। तो सरल शब्दों में केंद्र में कम दबाव के साथ उसके चारों ओर गोल घूमने वाले तेज तूफानों को चक्रवात कहते हैं। चक्रवात घूमती हुई वायु राशि होती है। इसका केंद्र एक शांत क्षेत्र होता है जिसे झंझा झंझा या थंडर स्टॉर्म कहा जाता है। चक्रवात जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं कि चक्रवात किस तरह से आता है, आपने देखा होगा। अब चलिए हम जानते हैं हम लोग कि चक्रवात दो प्रकार के होते हैं, तो कौन-कौन होते हैं। देखिए सबसे पहले होते हैं उष्णकटिबंधीय चक्रवात, ट्रॉपिकल साइक्लोन, ठीक है। शीतोष्ण सॉरी शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, टेम्परेट साइक्लोन। ये दो तरह के चक्रवात होते हैं। जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं वो पृथ्वी की कर्क रेखा एवं मकर रेखा के जो मध्य में होते हैं उसको उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहा जाता है, ठीक है। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में जो भी क्षेत्र होता है उसे उष्णकटिबंधीय सॉरी उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहा जाता है। अर्थात कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य आने वाले चक्रवातों को उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहा जाता है। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में जो चक्रवात आता है उसको उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहा जाता है। अगला है शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। पृथ्वी के ऊपरी एवं दक्षिणी गोलार्ध में साढ़े तेईस डिग्री से साढ़े छियासठ डिग्री तक के क्षेत्र को शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र कहा जाता है। और इन क्षेत्रों में जो है उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध में 35 डिग्री से पैंसठ डिग्री अक्षांशों के बीच आने वाले चक्रवात को शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात कहा जाता है।
यानी 35 डिग्री और पैंसठ डिग्री जो उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध हैं उनके अक्षांशों के बीच 35 डिग्री और पैंसठ डिग्री सॉरी अक्षांशों के बीच आने वाले चक्रवातों को शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात कहा जाता है। अब चलिए जानते हैं विश्व के प्रमुख चक्रवातों के बारे में। देखिए, भारत के आसपास समुद्री क्षेत्रों में जो चक्रवात आते हैं उन्हें चक्रवात कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? उन्हें साइक्लोन कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में आने वाले चक्रवातों को विली विली कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जो ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में आते हैं चक्रवात, उसको विली विली कहा जाता है। और चीन और जापान के समुद्री क्षेत्रों में आने वाले चक्रवातों को टाइफून कहा जाता है। और अटलांटिक महासागर में आने वाले चक्रवातों को hurricane कहा जाता है। याद रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पश्चिम क्षेत्रों में आने वाले चक्रवात को विली विली कहा जाता है और जापान और चीन के समुद्री क्षेत्रों में आने वाले चक्रवात को टाइफून कहा जाता है और अटलांटिक महासागर में आने वाले चक्रवातों को hurricane कहा जाता है, जिसकी तीव्रता Saffir Simpson scale, Saffir Simpson hurricane wind scale से मापा जाता है। ठीक है, अब चलिए हम लोग आगे जानते हैं। यूएसए के मैदानी क्षेत्र से उठी ठंडी हवा और मैक्सिको की खाड़ी की गर्म हवा जब मिलती है तो भयंकर चक्रवात का निर्माण होता है, जिसे टॉर्नेडो कहा जाता है। टॉर्नेडो कहा जाता है। मैदानी क्षेत्रों में इसे टॉर्नेडो एली के नाम से जाना जाता है, जो ज़्यादातर मिसिसिपी मिसौरी मैदानी क्षेत्रों में देखने को मिलता है। टॉर्नेडो विश्व का सबसे खतरनाक चक्रवात है, जिसकी तीव्रता को फुजिटा स्केल, किससे? फुजिटा स्केल से मापा जाता है। ठीक है, जिसको हिंदी में फुजिता पैमाना कहा जाता है। अब चलिए हम लोग जानते हैं कि चक्रवात के क्या कारण होते हैं। देखिए, पृथ्वी जब सूर्य के प्रकाश के कारण गर्म हो जाती है तब पृथ्वी में मौजूद वायु गर्म हो जाती है और गर्म वायु हल्की होकर ऊपर की ओर उठने लगती है, जिससे वहाँ पर निम्न दाब का एक क्षेत्र बन जाता है, जिसके बाद आसपास की उच्च दाब वाली वायु निम्न दाब के संपर्क में आने का प्रयास करती है तथा पृथ्वी जो है तथा तीव्र गति से उसकी ओर जाने लगती है। पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण कोरियालिस बल उत्पन्न होता है। कौन सा बल उत्पन्न होता है? कोरियालिस बल। किसके कारण? पृथ्वी की गति के कारण, ठीक है, जिसकी वजह से उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर चक्कर लगाने वाली वायु वृत्त के जैसा आकार ले लेती है। अतः इस क्रिया से एक बड़े से चक्रवात का निर्माण हो जाता है, जिसके बीच में निम्न दाब और बाहर उच्च दाब होता है। चक्रवात के दौरान हवाएं बहुत तेज गति से प्रभावित प्रवाहित होने लगती हैं, जिसके प्रभाव से घने बादलों का निर्माण होने लगता है और बिजली कड़कने के साथ-साथ मूसलाधार बारिश भी होने लगती है। अब चलिए हम लोग जानते हैं कि कोरियालिस बल या कोरियालिस प्रभाव क्या होते हैं। देखिए, इसको कोरियोलिस फोर्स कहा जाता है। पृथ्वी के घूर्णन के कारण, पृथ्वी के घूर्णन के कारण वायु की दिशा में विक्षेप उत्पन्न हो जाने से उत्तरी गोलार्ध में गतिशील वस्तु अपनी दाईं ओर मुड़ जाती है और दक्षिणी गोलार्ध में गतिशील वस्तु अपने बाईं ओर मुड़ जाती है। इसका अध्ययन सबसे पहले जी अब चलिए हम लोग जानते हैं कोरियोलिस बल या कोरियोलिस प्रभाव के बारे में, जिसको कोरियोलिस फोर्स कहा जाता है, ठीक है। तो पृथ्वी के घूर्णन के कारण क्या होता है कि वायु की दिशा में विक्षेप उत्पन्न हो जाता है। जो उत्तरी गोलार्ध में गतिशील वायु होती है, सॉरी यहाँ पर वायु होगा, ठीक है, जो उत्तरी गोलार्ध में गतिशील वायु होती है वो अपनी दाईं ओर मुड़ जाती है, और जो दक्षिणी गोलार्ध में गतिशील वायु होती है, यहाँ पर भी वायु होगा, दक्षिणी गोलार्ध में जो गतिशील वायु होती है वो अपने बाईं ओर मुड़ जाती है। उत्तरी वाली दाईं ओर और दक्षिणी वाली बाईं ओर, ठीक है, जिसके कारण होता यह है कि चक्रवात आ जाता है। इसका अध्ययन सबसे पहले जी जी कोरियोलिस ने किया था। किसने किया था? जी जी कोरियोलिस ने किया था, और इन्होंने अपने नाम पर ही इस बल का जो है नाम रखा था कोरियोलिस बल, जिसके नाम पर इसको कोरियोलिस बल कहा जाता है, ठीक है। तो कोरियोलिस बल क्या होता है आपने जान लिया, चक्रवात क्या होता है ये आपने जान लिया, चक्रवात आने के क्या कारण होते हैं ये आपने जान लिया, और विश्व के प्रमुख चक्रवात के बारे में भी आपने जान लिया। तो कोई अगर कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।